नमस्कार। कई लोग पूछते हैं कि शरीर में हमारे soojan बनी रहती है, कई कोई कहते हैं कि जी हमारे हाथों पैरों में रहती है, कई कहते हैं हमारे पूरे शरीर में soojan बनी रहती है। आपने वीडियो भी बना रखी है, मगर कुछ जड़ी बूटियाँ यहाँ पे नहीं मिल पाती, तो उसकी जगह हमें अन्य जड़ी बूटियाँ बता दीजिए जो हम यहाँ से लेके उसका इस्तेमाल करके हम पूर्ण रूप से स्वस्थ हो सकें। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप हरड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप गोखरू का इस्तेमाल कर सकते हैं, गोखरू दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं, छोटा बड़ा जो आपको मिल जाए उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। पुनर्वा की जड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, बहेड़े के छिलके का इस्तेमाल कर सकते हैं, आंवले का इस्तेमाल कर सकते हैं, नेपाली चिरेते का इस्तेमाल कर सकते हैं, रासना पत्ती का इस्तेमाल कर सकते हैं, मंजिष्ठ का इस्तेमाल कर सकते हैं, केसू के फूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, फटकड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं, सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं, गोंद कुंदरू का इस्तेमाल कर सकते हैं, रसोत का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपा मार्ग का इस्तेमाल कर सकते हैं, चिरचिट्टा जिसे कहते हैं, सहदेई के नाम से जाना जाता है, इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इनमें से कोई भी एक जड़ी बूटी ला के इनको पीस के पाउडर बना के सुबह शाम आधा से एक चम्मच खा सकते हैं। या मान लीजिए आप इनको एक जड़ी बूटी को लेके पानी में डाल के अच्छे से उबालें। मान लीजिए इनका पाउडर बनाया आपने, एक चम्मच पाउडर किसी बर्तन में डालें, एक कप पानी डालें, उसे अच्छे से उबलने दें, उबल उबल के आधा कप रह जाए, उसे नीचे उतार के छान के उसे आप स्वाद अनुसार उसमें देसी खांड या शहद मिला के पीने में भी आप काढ़े के रूप में इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं और अपनी soojan की समस्या को अपने से दूर करके अपने आप को स्वस्थ बना सकते हैं। जिनको भी soojan की समस्या हो, खाने में नमक कम इस्तेमाल करें, सिकाई में नमक का इस्तेमाल आप कर सकते हैं और धुलाई में आप नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं, फटकड़ी का भी आप धुलाई में सिकाई में इस्तेमाल कर सकते हैं। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।